तो किसान भाई लोग, आप लोगों ने अपने नर्सरी के लिए खेत तैयार कर लिया है, सारी चीज़ें आपने कर ली हैं, लेकिन अब आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि हम अपने नर्सरी में कौन सी दवा डालें जिससे हमारा एक अच्छे नस्ल का हमारा नर्सरी तैयार हो। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आप लोगों को इन दो दवाओं के बारे में बताएंगे जो कि इसका इस्तेमाल करके आप अपने नर्सरी का एक अच्छा नस्ल तैयार कर सकते हैं और इससे आप अच्छा उत्पादन भी कर सकते हैं। तो देखिए किसान भाई लोग, हम आपको इस वीडियो में आज यही सब बातें बताएंगे कि आज आप इस नर्सरी के पैदावार के लिए कौन सी दवा इस्तेमाल करें और कैसे इस्तेमाल करें, इसका क्या-क्या बेनिफिट है और क्या-क्या लाभ होने वाला है आपको। तो किसान भाई लोग, इस दवा का हम इस्तेमाल करके अपने नर्सरी में खरपतवार, जंगली धान और पीलापन और ये सब चीज़ें हम अपने नर्सरी से ख़त्म कर सकते हैं। तो चलिए किसान भाई लोग, आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आप लोगों को हमारा जो भी नया वीडियो आए सबसे पहले मिले। हम आप लोगों के लिए ऐसे ही खेतीबाड़ी और देसी जुगाड़ से संबंधित वीडियो बनाते रहते हैं। नमस्कार किसान भाई लोग, आपका स्वागत है हमारे DESI_JUGAAD_TECH चैनल में। तो चलिए आज के वीडियो में हम जानेंगे धान के नर्सरी के समय हमें कौन सी दवा इस्तेमाल करनी चाहिए और कैसे इस्तेमाल कर, करनी चाहिए और किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो किसान भाई देखिए, ये हमारा पहला दवा है विलोवुड का वायराजो। इसका इस्तेमाल हमें कैसे करना है, इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, ये सब बातें हम बताते हैं आपको। तो देखिए किसान भाई लोग, हम सबसे पहले इसका इस्तेमाल ऐसे करते हैं, जहाँ पे हमने अपना नर्सरी डाला हुआ है वहाँ पे हम इसको ले जाएंगे। वहाँ पे जाने के बाद हम एक किलो बालू ले लेंगे। एक किलो बालू में हम इसका अच्छे तरीके से मिश्रण कर देंगे। अब मिश्रण करने के बाद हम इसका इस्तेमाल फिर पंद्रह लीटर पानी लेंगे। अब पंद्रह लीटर पानी लेने के बाद हम इसको अच्छी तरीके से घोल बना के हम अपने नर्सरी में पूरी तरीके से छिड़काव कर देंगे। और जो हमने इसका जो है सब विधि बताया है, दो से ढाई बिस्से में बताया है। और इस पैकेट का मात्रा केवल बीस ग्राम है, तो हमें इसको इस तरीके से इस्तेमाल करना है। तो देखिए किसान भाई लोग, हमको इसका बेनिफिट क्या होगा, हमारे नर्सरी, धान के नर्सरी में जो भी खरपतवार होंगे, जैसे जंगली धान हो गया और आपका जो है मोथा हो गया और तमाम प्रकार के घास हो गए, इन सब सारी चीज़ों को ये नष्ट करेगा। क्योंकि होता क्या है कि जब हमारे नर्सरी में इस तरीके के घास पर खरपतवार पैदा होते हैं तो हमारे जो नर्सरी का ताकत होता है वो पूरी तरीके से उन लोगों की तरफ डाइवर्ट हो जाता है। तो किसान भाई लोग देखिए, इस दवा से हमको यही बेनिफिट होने वाला है। और इस दवा का इस्तेमाल देखिए किसान भाई लोग, केवल हमको अपने धान के नर्सरी में ही करना है, क्योंकि ये स्पेशली दवा उन, उसी धान के नर्सरी के लिए ही बनाया गया है। तो किसान भाई लोग, ये देखिए हमारे वायराजो दवा का बेनिफिट और इस्तेमाल करने का विधि ये है। ये हमारा पहला दवा हो गया।
तो किसान भाई लोग, इस दवा के बारे में तो काफ़ी किसान भाई जानते होंगे इस दवा का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है। जब हमारा फसल जो है अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं करता है तो हम उसके लिए इसका इस्तेमाल करते हैं। एक तरीके से ये हमारे पौधे के लिए बूस्टर का काम करता है। तो ये दवा देखिए हमको अपने धान की नर्सरी में कैसे इस्तेमाल करना है और इसका क्या लाभ होने वाला है। तो देखिए किसान भाई लोग, हम इसका इस्तेमाल कब करेंगे और कैसे करेंगे। तो किसान भाई लोग देखिए, इसका इस्तेमाल करने का तरीका ये है कि जब हमारा धान का नर्सरी तीन से चार इंच का हो जाए तभी हमें इसका इस्तेमाल करना है, नहीं तो उसके पहले अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो हमारे फसल को फ़ायदे के बजाय नुकसान पहुंचेगा। तो किसान भाई लोग देखिए, इसका इस्तेमाल करने का तरीका ये पाँच एम एल का यह बॉटल है। इसको हमें अपने मात्रा अनुसार पानी लेना है, कम से कम दस से पंद्रह लीटर पानी लेना है। अब पानी लेने के बाद इसको उसी में अच्छी तरीके से घोल बना के मिला देना है। ले जाएंगे अपने धान के नर्सरी पे, अच्छी तरीके से छिड़काव कर देंगे। और देखिए किसान भाई लोग, इसका छिड़काव करते ही आपको एक हफ्ते के अंदर आपको रिजल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और इससे हमें फ़ायदे क्या होंगे, हमारा जो धान का नर्सरी है वो पूरी तरीके से पीलापन एकदम पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा। इसका जो है पैदावार और ग्रोथ करने का जो शक्ति है वो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। और इस दवा का इस्तेमाल हम अपने कई सब्जियों पे भी करते हैं। तो किसान भाई लोग,
यही दो दवा हमारे थे जो कि आप अपने नर्सरी के पौधे में इसका इस्तेमाल करके आप एक अच्छे नस्ल का नर्सरी तैयार कर सकते हैं। तो किसान भाई लोग, अगर आपके मन में अभी भी कोई समस्या या कोई भी डाउट हो तो आप हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी समस्या का समाधान करने का पूरा प्रयास करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हम आपके लिए ऐसे ही खेती-बाड़ी और देसी जुगाड़ से संबंधित वीडियो लेके आते रहते हैं। तो चलिए किसान भाई लोग, आप लोग अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।